Okay guys, तो ये आज के दिन का पहला वीडियो है। अगर आपने कल के वीडियोस को नहीं देखा है और देखना चाहते हो तो देख सकते हो, आपको चैनल पर मिल जाएगा। इसके साथ यार सब्सक्राइब कर देना चैनल को एंड बेल आइकन प्रेस करके डेफिनेटली ऑल पे सेट कर देना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। और तीसरी बात, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कमेंट रिक्वेस्ट के बारे में। तो अगर आपको किसी भी स्टॉक में कोई डाउट है जस्ट आप कमेंट कर सकते हो एंड हमें बता सकते हो। सिर्फ एक चीज़ है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपका स्टॉक एक्स वाई जेड है तो इसके आसपास आप कुछ लिख देना। सिर्फ और सिर्फ स्टॉक कमेंट अगर मुझे आता है तो मुझे समझ में नहीं आता है, सिर्फ और सिर्फ स्टॉक का नाम अगर कमेंट में रहता है तो मुझे समझ में नहीं आता, समझ में नहीं आता है कि आखिर उसके ऊपर कैसा वीडियो बनाया जाए। मतलब अगर आपको फुल वीडियो चाहिए तो आप वो लिखो, अगर आपको बिजनेस एंड फंडामेंटल जानना है आप वो लिखो। बहुत सारे मतलब बहुत सारी तरह से आप लिख सकते हो। अगर आपका कोई यूनिक क्वेश्चन है तो वो आप लिख सकते हो। तो ठीक है, यही चीज़ मैं मुझे आपको बताना था। तो वैसा ही कुछ एक कमेंट है, तो इन्होंने सिर्फ लिखा हुआ है, देखो प्लीज़ एनालाइज Zydus Wellness. तो ये भी बहुत अच्छा है। आप सिर्फ अगर Zydus Wellness लिख देते हो तो मुझे समझ में नहीं आता है, थोड़ा सा लगता है यार कि मुझे इसमें क्या बनाना चाहिए। तो खैर जो भी है, इन्होंने कहा हुआ है कि प्लीज़ एनालाइज Zydus Wellness, तो ठीक है, बात करते हैं Zydus Wellness के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो Zydus Wellness. सबसे पहले आप इसका मार्केट कैप देख लो, दस हज़ार दो सौ करोड़ का मार्केट कैप है। आप इसे मिड कैप कह सकते हो, मिड कैप कंपनी है। रिस्क जो है इसमें है ऑब्वियसली, ऐसा नहीं है कि रिस्क इसमें बहुत कम हो गया मिड कैप बोल करके, क्योंकि यार दस हज़ार करोड़ का ही मार्केट कैप है तो रिस्क इसमें इन्वॉल्व है। एंड लॉन्ग टर्म के बारे में बातचीत करने वाले हैं इस वीडियो में। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं, किसी भी तरह का कोई recommendation, stock recommendation, buy sell recommendation नहीं है। किसी भी तरह का कॉल टिप मैं नहीं प्रोवाइड करता हूं, सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस का ये वीडियो है। ओके, सो अब आगे बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसके बिजनेस के बारे में। एक ओवरव्यू ले लेते हैं कि आखिर क्या बनाती है। तो देख सकते हो एक जो है इंटीग्रेटेड कंज्यूमर कंपनी है with business encompassing the entire value chain of development, production, marketing and distribution of health wellness products। मतलब मेनली कंपनी कंज्यूमर कंपनी ही है आप कह सकते हो, लेकिन ये कंपनी किस में काम करती है? कंपनी जो है हेल्थ एंड वेलनेस प्रोडक्ट्स में जो है उसी का जो है आ, मतलब डेवलपमेंट करती है, प्रोडक्शन करती है, मार्केटिंग करती है, डिस्ट्रीब्यूशन करती है, ये सब काम करती है। The company product portfolio includes Sugar Free, Ever Youth, Nutrilite, मतलब ये सब ब्रांड्स जो है इस कंपनी के अंडर आते हैं। अब आपने शुगर फ्री तो सुना ही होगा, उसके साथ एवर यूथ सुना होगा, न्यूट्रीलाइट भी शायद आपने सुना ही होगा। और एक्विजिशंस के बारे में अगर आप पढ़ना चाहते हो तो देख सकते हो कैडिला हेल्थ केयर से ये एक्वायर जो हुआ था 61.5% स्टेक हुआ, आप अगर चाहो तो रीड कर लेना। Acquired sorry acquired Heinz India, Heinz India या हाइंस इंडिया जो कह सकते हो, यहाँ पे भी देख सकते हो।
Four thousand six hundred crore का ये डील था। और यहाँ पे और भी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हो, जैसे कंप्लान, नाइसिल, संप्रीति घी, ये सब जो है brands the company to add the brands, मतलब ये सब जो है ऐड करने के लिए जो है ये डील हुआ था मेनली, आप यही कह लो ऊपर ऊपर तरह से। पोर्टफोलियो ऑफ स्ट्रॉन्ग ब्रांड्स, अब ये देख सकते हो यहाँ पे product portfolio consist of several iconic brands leading market position, मतलब जो है लीडिंग मार्केट पोजीशन में है ये ब्रांड्स। कौन कौन से ब्रांड्स हैं? Sugar Free, Ever Youth and were transferred from Cadila health cares business. और यहाँ पे जो है ये सब कुछ ब्रांड्स हैं जो कि ट्रांसफर हुए हैं कैडिला हेल्थ केयर के बिजनेस से। उसके बाद यहाँ पे प्रोडक्ट्स में आप देख सकते हो और मार्केट रैंक भी आप देख सकते हो, मार्केट शेयर भी देख सकते हो। जैसे शुगर फ्री जो है फर्स्ट पे लाई करता है, 96% मार्केट शेयर इसके पास है। Ever Youth peel off, peel off मतलब शायद ये कोई क्या कहते हैं उसे, आई थिंक फेस स्क्रब या फेस वॉश टाइप का कुछ होगा आई थिंक। यहाँ पे ओके, सो ये जो है एवर यूथ का स्क्रब नीचे है, ये भी फर्स्ट पे है, दोनों ही फर्स्ट पे है। एवर यूथ पील ऑफ का 76% मार्केट शेयर है, एवर यूथ स्क्रब का 39% मार्केट शेयर है। नाइसिल, नाइसिल का पाउडर आता है, नाइसिल का आपको पता होगा, फर्स्ट पे है, 34% मार्केट शेयर है। ग्लूकॉन डी, ग्लूकॉन डी भी फर्स्ट पे है, 58% मार्केट शेयर है। और कॉम्प्लान फोर्थ पे है, 5% मार्केट शेयर है। और यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, मैन्युफैक्चरिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क अगर आप चाहो तो यहाँ पे रीड कर सकते हो। सत्रह सौ डिस्ट्रीब्यूटर्स है, पांच मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है। और उसके बाद सुगरी इन ई कॉमर्स, तो e commerce business growth more than डेढ़ गुना फॉर फाइनेंशियल ईयर 22। तो यहाँ पे ई कॉमर्स के बारे में देन बताया गया है। And expansion towards international market, तो यहाँ पे देख सकते हो कंपनी जो है एक्सपेंड कर रही है इंटरनेशनल मार्केट में नए नए ज्योग्राफीज में, जैसे कि मतलब किस किस ज्योग्राफीज में एंटर कर रही है, Hong Kong, Lebanon, Zimbabwe, Muscat, Ethiopia and Australia during Australia during twenty one twenty two. और उसके साथ कंपनी ने और भी बहुत चीज़ें यहाँ पे देख सकते हो, रीड कर लेना, ठीक है। uh, इतना अगर मैं रीड करूँगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाने वाला है। आगे बात करते हैं तो रिड्यूसिंग डेट लेवल्स, तो कंपनी अपने कुछ डेट को कम कर रही है, यहाँ पे देख सकते हो आप, रीड कर लेना, समझ में आ जाएगा। अगेन वही बात, कैपेक्स देख सकते हो, कंपनी अराउंड 70 करोड़ का कैपेक्स कर रही है, चालीस करोड़ जो है जिसमें से न्यू बिल्टअप अहमदाबाद के research research and development centre पे जो है खर्च होने वाला है। Restructuring for high efficiency, company reorganised the Nutrilite business for enhanced efficiency and better execution by integrating the sales force into one equity, that is Zydus Wellness products, for better consumer uh, service and specific focus on retail and food service channel separately. तो इस इन्होंने जो है कंपनी ने न्यूट्रीलाइट का जो बिजनेस है न्यूट्रीलाइट, ठीक है, इसके साथ बिस्किट्स आते हैं, आई डोंट नो, एक बार आप देख लेना, ठीक है। मतलब ब्रांड यार, अब ब्रांड्स में भी आ, कौन से प्रोडक्ट्स ही बनाती है, हाँ, लेकिन इसके साथ बिस्किट आते हैं, ठीक है। और इसका जो बिजनेस है इसको थोड़ा सा इसने इन्होंने जो है रीऑर्गेनाइज किया है ताकि जो है एफिशिएंसी एंड एग्जीक्यूशन को बेटर किया जा सके और Integrating the sales force into one equity entity, sorry equity कह रहा हूँ मैं, और ये सब कुछ यहाँ पे लिखा गया है। फ्यूचर के बारे में बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो कंपनी ने अहमदाबाद में एक न्यू आर एन डी सेटअप किया है और वो कैपेक्स में भी आपको मिला होगा, सेवन फोर्टी करोड़ का आर एन डी सेंटर पे वहाँ पे जाने वाला है। <clears throat> सॉरी, और बाकी चीज़ें भी देख सकते हो यहाँ पे, through the tie-ups of top academic and research institution in India and globally forming the building block for the future product innovations focused on building scale in international businesses by focusing on key regions like S A A R C, M E A, S C A। तो ये सब तो यहाँ पे जो है सिंपल वही बताया गया है कि कंपनी जो है अपना बिजनेस को इंटरनेशनल बिजनेस जो बाहर बिजनेस कर रही है, जैसे मैंने बताया था कि यहाँ पे कंपनी जो है और भी जगह पे जा रही है, जैसे हांगकांग, लेबनान, ये सब जगह पे, तो वहाँ पे जो है फोकस कर रही है ज़्यादा, ताकि वहाँ पे जो एक स्केल बिल्ड किया जा सके ये सब कुछ। खैर ये सब तो बिजनेस की बात। अब आता है फंडामेंटल्स पे, और सबसे पहले क्वार्टर्स पे आता है तो यहाँ पे देख सकते हो जून 22, जून 23, इन दोनों को कंपेयर कर लेते हैं एक बार। सेल्स देखोगे तो 700 से 702 लगभग, 696 से 702 लगभग सेम है, 6 करोड़ का जंप है, which is actually not much, एक परसेंट से भी कम आता है, आप एक बार देख लेना कैलकुलेट करके। तो मतलब यहाँ पे सेल्स आप लगभग म्यूटेड कह सकते हो, जहाँ पे था सेल्स वहीं पे है, कोई ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं हुआ है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन के बारे में बात करें तो मार्जिन भी यहाँ पे डिक्रीज हो चुका है एंड इसी वजह से जो है यहाँ पे आपको ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी घटता हुआ देखने मिल जाएगा। 148 से 116 हो चुका है ऑपरेटिंग प्रॉफिट एंड इसके साथ नेट प्रॉफिट देखोगे 137 से 110 हो चुका है। ईपीएस भी यहाँ पे डिक्रीज हो चुका है 21.53 से 17.35 हो चुका है। ओवरऑल जो रिजल्ट है वो मुझे ज़्यादा अच्छा नहीं लगा, मतलब अच्छा ही नहीं लगा रिजल्ट, क्योंकि सेल्स में भी परफॉर्मेंस नहीं है। मैं ऐसा नहीं कह रहा सेल्स डिक्लाइन हुआ है, सेल्स डिक्रीज नहीं हुआ है एंड उसी तरह से मैं कहूँगा सेल्स इंक्रीज भी नहीं हुआ है, थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है, एकदम थोड़ा सा, तो ये कोई इंक्रीज नहीं होता है एंड नेट प्रॉफिट डिक्रीज हुआ है, तो इसी वजह से मुझे नंबर्स तो अच्छे नहीं लगे क्वार्टर्स के। खैर प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में अगर बात करें तो देख सकते हो uh, यहाँ पे एक बार आप थोड़ा सा इसका सीक्वेंस देखना, 337, 388, 404, 431 सही चल रहा था, बहुत धीरे धीरे ग्रोथ था बट सही चल रहा था। उसके बाद यहाँ पे एक ड्रॉप आया 397, फिर 431। अगर आप देखोगे यहाँ पे इतने से जगह पे ग्रोथ है, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि स्टॉक, मैं स्टॉक कह रहा हूँ सॉरी, सेल्स, सेल्स जो है एक ही जगह पे रुका हुआ है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ सेल्स इंक्रीज हो रहा है लेकिन बहुत कम इंक्रीज हो रहा है, बहुत कम। आप देखोगे तो यहाँ पे देख लो 388 से 404, फिर 404 से 431, बहुत धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है। और यहाँ पे उसके बाद अगर आप देखोगे 2017 तक 431 ही था, मतलब बहुत स्लो ग्रोथ है। एंड उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद थोड़ा सा जंप आया 1500 में, फिर 431 से 513 हुआ, फिर 834 हो गया, फिर सेवनटीन वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड फिफ्टी के आसपास आ गया, फिर 1800, फिर 2000, फिर 2200, फिर देख लो स्लो होने लगा।
तो वही चीज़ है। बीच में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था, 18, 19, 20 बहुत अच्छा था, और 20 के बाद यहाँ पे जो है 21, 22 और 23 फिर देखोगे तो फिर उसी तरह से 1800, 2000, 2200, मतलब बहुत धीरे-धीरे ग्रोथ करने लगा। एंड, अ, ये चीज़ मैं आपको नंबर में भी दिखा दूंगा, आपको समझ में आ जाएगा। अ, उसके बाद यहाँ पे अगर आप, अ, नेट प्रॉफिट देखोगे तो 69, 99, 98, 111 और फिर 105, 111, जिस तरह का सेल्स उसी तरह का नेट प्रॉफिट सेम। फिर 137, 171, अ, 142, यहाँ पे जो है ऑब्वियसली, अ, सेल्स इंक्रीज हुआ था बट मार्जिन वहीं पे था। फिर 119, फिर यहाँ पे अगर देखोगे तो 2022 में 309, 310, अ, इस तरह से गया। बाकी अगर आप देखोगे, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, अगेन वही बात, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि ग्रोथ नहीं है, ग्रोथ है लेकिन बहुत ही कम, और जो भी बढ़ता है धीरे धीरे एक बार डिक्रीज आता है तो वो पूरा खत्म हो जाता है। जैसे यहाँ पे देखोगे तो 105, फिर 111, 137, 171, इतना मेहनत से ये इंक्रीज हो रहा था। उसके बाद एक ड्रॉप आया 142, मतलब आधा खत्म। दूसरा ड्रॉप 119, फिर से यहाँ पे पहुंच गया, मतलब 3-4 साल पहले जहाँ पे था फिर से वहीं पे पहुंच गया। तो यही चीज़ है। और इसके बाद भी अगर आप परसेंटेजेस में देखोगे आपको और समझ में आएगा। 10 साल का ग्रोथ देखो कितना अच्छा लग रहा है, 19%, 5 साल का 34%, 34% बहुत अच्छा है। 3 साल का 8%, टीटीएम का 7% बहुत ही कम है। प्रॉफिट ग्रोथ भी सेम वैसा ही है, अ, 13%, 19%, 21%, माइनस चार परसेंट। तो इसमें तो लगभग सब सेम ही है, कुछ ज़्यादा अंतर नहीं है। और फिर भी, अ, कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ कुछ हद तक फिर भी ठीक है, बट हाँ सेल्स ग्रोथ जो है वो मुझे, अ, ज़्यादा अच्छा नहीं लगा। मेनली मेरा फोकस होता है 3 साल पे और 5 साल पे और इस पे टीटीएम पे, उसमें भी, अ, 3 साल और टीटीएम पे ज़्यादा फोकस होता है। लेकिन इन तीनों में से 5 साल का अच्छा है, बट इन दोनों नंबर्स को देख करके मतलब 5 साल वाला भी मुझे अब अच्छा नहीं लग रहा है, क्योंकि ऑब्वियसली अगर इसी तरह से चलता रहा 7% 8% तो ये 34% रहेगा नहीं और ये भी कम हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> सॉरी, स्टॉक प्राइस तो ऐसे भी हम नहीं देखते हैं। एंड उसके बाद अगर आरओई की बात करें तो आरओई देखोगे तो यहाँ पे 8% के बाद 6% का आरओई है, सिर्फ और सिर्फ 6% का आरओई, जो कि बहुत कम है मेरे हिसाब से, बहुत कम है ये आरओई। एंड मैं आपको, अ, मैंने आपको शायद बताया भी है पिछले वीडियोस में कि अगर आरओई कंपनी के पास नहीं होगा तो सेल्स ग्रोथ नहीं आएगा। अब बोलोगे यार देखो सेल्स ग्रोथ तो, अ, आ रहा था, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे तो है फिर भी। अब देखो मैं आपको सिंपल बताता हूँ, अगर आरओई नहीं है तो सेल्स ग्रोथ अगर होगा भी तो धीरे-धीरे वो सेल्स ग्रोथ खत्म हो जाएगा, कंपनी ग्रोथ नहीं कर पाएगी। कंपनी को ग्रोथ करना है तो आरओई कंपनी को लाना ही होगा। अगर, अ, उस इक्विटी पे जो भी है उस पे रिटर्न नहीं आ रहा है तो फिर मतलब फ़ायदा क्या है, आप समझ रहे हो, फिर क-, कंपनी को पैसा कहाँ से मिलेगा। फिर बहुत सारी मतलब, अ, कभी और बात करेंगे, उतना लंबा वीडियो नहीं तो हो जाएगा बहुत लंबा वीडियो। सिंपल बात है, अगर आरओई नहीं है तो सेल्स ग्रोथ जो है वो धीरे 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 कम होता जाएगा और सेल्स ग्रोथ इंक्रीज नहीं हो पाएगा या फिर सस्टेन नहीं कर पाएगा। एंड यहाँ पे वही चीज़ आपको कुछ हद तक दिख भी रहा होगा, देखो तीन पर, अ, सात परसेंट, आठ परसेंट का जो है सेल्स ग्रोथ आने लगा है।
तो यहाँ या तो दो चीज़ है, या तो सेल्स ग्रोथ नीचे आएगा या तो आरओई ऊपर जाएगा। अब दोनों में से जो होगा, अब कौन सा बेटर है आपको खुद पता है। बाकी हाँ, मुझे आरओई एक आ, बिल्कुल अच्छा नहीं लगा मुझे आरओई। मैं फिर भी सेल्स ग्रोथ को फिर भी कह दूंगा चलो यार आ, मतलब तीन साल ये दोनों डेटा तो बिल्कुल ही अच्छा नहीं है, बट इन दोनों डेटा को देख करके मैं फिर भी कह दूंगा चलो ओके। इसमें आ, मुझे ज़्यादा डेटा अच्छा नहीं लगा बट फिर भी मैं ओके कह दूंगा, ये सब फिर भी ठीक है थोड़ा सा, तो ये सब फिर भी थोड़ा सा ठीक है। आ, लेकिन आ, यहाँ पे आरओई मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। एंड उसके बाद अगर मैं यहाँ पे बैलेंस शीट पे जाता हूँ, यहाँ पे ऑब्वियसली अच्छी कंपनी है तो पाँच हज़ार करोड़ का यहाँ पे जो है रिजर्व्स है और बोरिंग्स जो है यहाँ पे अराउंड टू नाइन्टी सेवन करोड़ का है। एंड यहाँ पे देख भी सकते हो कंपनी ने बात किया था, मतलब मैंने बताया था बिजनेस में कि कंपनी अपने डेट को कम कर रही है और ये डेट को कम कर रही है। आप यहाँ पे बैलेंस शीट में इस चीज़ को देख भी सकते हो। तो हाँ, कंपनी अच्छी है इन द सेंस कि आपको पता होगा जायडस, कैडिला, ये सब आप नाम सुना होगा आपने। एंड इसके साथ ही जो है कंपनी जो बोल रही है वो कर रही है, मैनेजमेंट भी अच्छी है, बट हाँ आ, कुछ हद तक जो है आरओई और ग्रोथ के मामले में मुझे उतना पसंद नहीं आया वैसे। बाकी अगर आप सी डब्ल्यू I P देखोगे तो थोड़ा थोड़ा सी डब्ल्यू I P चल रहा है। एंड वही चीज़ जो उन्होंने बताया था कि यहाँ पे जो है चालीस करोड़ और तीस करोड़ का दो जगह होने वाला है, मिला करके सत्तर करोड़, तो वहाँ पे सी डब्ल्यू I P कुछ आएगा, धीरे धीरे आएगा, अब ऐसा नहीं है एक बार में ही आ जाएगा, बारह करोड़ तेरह करोड़, फिर उसके बाद और भी आएगा, फिर उससे पहले भी जो है यहाँ पे, खैर ये तो पहले का है बट जो भी है। तो ओवरऑल जो है अगर आप देखोगे बोरिंग्स को भी, तो यहाँ पे देखो शॉर्ट टर्म बोरिंग बिल्कुल पूरा शॉर्ट टर्म बोरिंग है, लॉन्ग टर्म बोरिंग बिल्कुल नहीं है। एंड यही चीज़ जो है कंपनी ने बहुत अच्छा करा है कि लॉन्ग टर्म बोरिंग को पूरा ख़त्म कर दिया है और शॉर्ट टर्म बोरिंग में जो था उसको लेकर कंपनी आ चुकी है, which is very good actually, क्योंकि शॉर्ट टर्म बोरिंग जो है कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करता है, लॉन्ग टर्म बोरिंग ही मेन प्रॉब्लम क्रिएट करता है। आगे बढ़ते हैं इन्वेस्टर्स पे। इन्वेस्टर भी अगर आप देखोगे तो प्रोमोटर 67% है, विच इज़ वेरी गुड, बहुत अच्छा है। और मैं कहता हूँ यार अगर 60% के आसपास भी रहता, 61, 62, 65, तो मैं कहता बहुत अच्छा है। यहाँ पे तो 67 से भी ज़्यादा है, विच इज़ वेरी गुड, मुझे अच्छा लगा। एफ I I's है तीन परसेंट, कुछ ज़्यादा नहीं है। डी I I's लगभग बाईस परसेंट के आसपास है, बहुत अच्छा नंबर है डी I I's का भी। जो बची पब्लिक बची साढ़े सात परसेंट, बहुत कम पब्लिक है। तो ओवरऑल shareholding pattern मुझे अच्छा लगा, इसको मैं प्लस मार्क देना चाहूँगा। एंड अगर आप मुझसे आप पूछोगे नेगेटिव पॉजिटिव पॉइंट, तो मैं जो है आर ओ ई को कहाँ गया ये रहा, तो मैं जो है आर ओ ई को एक नेगेटिव पॉइंट दूंगा एंड इन दोनों को मैं पॉजिटिव नहीं दूंगा क्योंकि मुझे ये अच्छे भी नहीं लगे and at the same time ये थोड़े से ख़राब ही लगे मुझे। लेकिन हाँ, मैं नेगेटिव पॉइंट नहीं दूंगा, लेकिन आर ओ ई मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। तो ये रहे कुछ फंडामेंटल्स जो मुझे कैसा लगा। अगेन कोई रिकमेंडेशन तो मैं दे नहीं रहा हूँ। टेक्निकल्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो स्टॉक जो है कुछ दिन से दो हज़ार बाईस से ही एक ही जगह पे फंसी हुई है और कुछ दिन नहीं बहुत दिन हो गए वैसे तो, बट ठीक है, यहाँ पे एक ही जगह पे फंसी हुई है। एंड अगर आप देखोगे रिसेंटली ये जो है बॉटम पे थी, अब जो है थोड़ा चलना स्टार्ट कर रही है। और अगर आप यहाँ पे लेवल्स देखोगे तो ये एक लेवल है। एंड आप खुद भी आ, मैंने यहाँ पे नंबर वाइज नहीं मार्क करा हुआ है, आप खुद ही चार्ट पे ड्रॉ करना, ठीक है, और उसके बाद आपको पता चल जाएगा, ठीक है, कि कौन सा लेवल्स है। लेकिन फिर भी आप अप्रोक्सीमेशन अप्रोक्सीमेट आइडिया लगा सकते हो सामने देख करके कितना का लेवल हो सकता है। और जो भी है, ये एक सपोर्ट है, ये एक सपोर्ट है, ये भी एक रेजिस्टेंस था जो अब अगर यहाँ से आएगा तो एक रिटेस्ट की वजह से सपोर्ट बन जाएगा। एंड देन यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस बहुत स्ट्रांग है और ये थोड़ा वीक है, बट हाँ ये बहुत स्ट्रांग है। अब आगे देखते हैं क्या होगा। और बाकी अगर नीचे आता है तो अगर आप मुझसे पूछोगे यार एवरेजिंग फ्रेश बाइंग का क्या हो सकता है क्या नहीं, तो देखो मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दूंगा, मैं अपना व्यू पॉइंट आपको बता रहा हूँ कि मैं खुद क्या कर, मतलब अगर मैं इसमें इन्वेस्ट करता तो मैं क्या करता। तो यहाँ पे अगर ये यहाँ पे आएगा तो मैं एवरेजिंग करूंगा, मैं फ्रेश बाइंग नहीं करूंगा। यहाँ पे आएगा तो मैं फ्रेश बाइंग एंड एवरेजिंग दोनों करूंगा, एंड यहाँ पे भी मैं फ्रेश बाइंग एंड एवरेजिंग दोनों करूंगा। लेकिन ये मैं अपना व्यू पॉइंट बता रहा हूँ, मैं आपको रिकमेंडेशन नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। एंड uh, जो जिस तरह से अभी परफॉर्मेंस है, मैं अभी fundamentals को देख करके मैं अभी थोड़ा वेट करना ही पसंद करूंगा, क्योंकि मुझे अभी नंबर्स कुछ खास अच्छे नहीं लग रहे हैं और मैंने क्यों कैसे सब बता दिया है। चलो इन्हीं सब के साथ एंड करते हैं वीडियो को। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, एंड हाँ ये जो है ऑल टाइम हाई है तो ये आप देख सकते हो। एंड तो चलो यार, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। आपको पता है यार आपको क्या क्या करना है, आपको पता है। और हाँ, कमेंट अगर आपको कोई डाउट है डेफिनेटली आप कमेंट कर सकते हो। एंड करते हैं वीडियो को, bye bye and thanks for watching.